हम ब्रम्ह चारडी रूप की भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं दूजे नोराते में इसके रूप को ध्याते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम ब्रम्ह चारडी रूप की भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं दूजे नोराते में इसके रूप को ध्याते हैं, हम कथा सुनाते हैं नोरातों का त्योहार, भगतों को लगाएं पार ब्रम्ह चारडी का मतलब तो तपकी चारडी हैं भगतों को अपनी माता यह पार तारडी हैं राजा दक्ष प्रजापति के घर पूर्व जन्म था हुआ बोले नातिक संग किया था माता सतीने विवाह लेकिन दक्ष न यक्के में कर दिया भोले का अपमान हवन कुंड में कूद के दे दी माता सतीने जान फिर तो ही माले के घर में यह पुत्री बन आई पारवती गौडा और सैल की पुत्री कहलाई दर्शन करने इनके नारद जी चले आते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नौदाते में इसके रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नो रातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नारद जी ने आकर के माता को किया नमन बोली गौरा मुनिवर क्या है आने का कारण नारायन नारायन कर वो लगे है फिर मुसका ने बोले मैं क्या बतलाओं मां आप तो सब कुछ जाने जानता हूँ मैं सिवसंकर को आपने बरना है बड़ा कठिन तप लेकिन इसके लिए तो करना है करके घोर तपस्या आप सिवसंकर को पाओगी तपका आचरन करने वाली माता कहलाओगी इतना कहकर नारद जी तो लोट ही जाते हैं पावन कठा सुनाते हैं दूजे नोराते में इसके रूप कुध्याते हैं हम कठा सुनाते हैं नोरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार इनके पिता को हो गई इनके विवाह की जिनतार नोरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार इनके पिता को हो गई इनके विवाह की जिनतार पारवती का खोजन वर एक पंडित को भेजा दसो दिसाओं में वह पंडित घूमके आया है कोई योग वर पारवती के लिए ना पाया है बोली पारवती है पंडित जाओ तुम के लाज सुसंकर है मेरा वर जो करता वही निवाज कहने से गवरा के पंडित है कैलास पे आये देखा के एक योगी बैठा वहां पे ध्यान लगाए देख के बुढ़े बाबा को पंडित घबराते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नोराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नोरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नोरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार फिर पंडित ने जा करके हैं सुको किया नमन बोले सुहे पंडित बतलाओ आने का कारण बोला पंडित राजा हिमाले के यहां से मैं आया पुत्री पारवती का विवाह आपसे करना चाहा जिद है पारवती की विवाह बस आपसे करना है बड़ा घोर तप पड़ जाए चाहे उनको करना है बैठ गई है तप करने जब तक आप न माने अंतर यामी हो खुद ही भोले आप सब जाने अब माता की तप की कहानी तुम्हें सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नवराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार नवरातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार जानत थी मागवरा ऐसे सुना मानेंगे इसलिए वो करने तपस्या गई हैं जंगल में बैठ गई वाहध्यान लगाकर स्यूही स्यूधाए कई हजारों वरसों तक बस कंद मूल फल खाए कंद मूल फल छोड़ दिये फिर खाए पत्ते बेल मा की महिमा माही जाने कैसा अजब है खेल पेड से तूटे सूखे पत्ते खाने लगी माता घोर तपस्या इनके जैसी कौन है कर पाता देख के ब्रह्मा विष्णू चिन्ता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नौराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नौरातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार नौरातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार सूखे पत्ते खाने से पड़ा इनका नाम अपरणा ठान लिया था माताने बस सिवको है वरना ऐसा घोर तप करने से हुई इनकी काया जर जर रही अटल अपने निश्चे पे रही घोर तप कर फिर तो माने खाने छोर दिये सूखे पत्ते भी बोले ब्रह्मा विश्णू यह संभो है आप से ही ऐसे घोर तपस्य आज तक कोई ना कर पाया ब्रह्म चारणी नाम मात का तब ही कहलाया भोले नात को हम विवाह के लिए मनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नवराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार हुई तपस्या पूरी आप की लोट के घर जाओ है वरदान कि स्यूसंकर को पती रूप में पाओ फिर दोनों आए कैला सिपस्यूसंकर को मनाने भोले तो भोले है इनकी माया यही है जाने खत्म हुआ है भोले अब तो बरसों का इंतजार करो विवहाब पारवती से जग का हो उत्धार कहने लग की भोले जैसी आपकी है इच्छा आज्या आपकी सपने में भी टाल नहीं सकता ब्रह्मा विश्नु के कहने से मान वो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नवराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्यो हार भगतों को लगाए पार भगतों को लगाए पार ब्रम्ह चारणी रूप में माने ऐसा किया घुर तप इस स्रिष्टी में ऐसी तपस्या किसी निना की अब तक तपका आचरण करने वाली ये ही माता है ब्रम्ह चारणी रूप का जो भी ध्यान लगाता है त्याग और तप में लगता मन उनका भटके ना कठिनाई जो कुछ आए तो शक्ती देती मा दूजे नो राते में इनके रूप को ध्याते है शक्ती दायन माता से वो शक्ती पाते है भक्ती पथ से अपने मन को ना भटकाते है पावन कथा सुनाते है दूजे नो राते में इसके रूप कुध्याते है हम कथा सुनाते है नो रातों का त्योहार भक्तों को लगाए पार अपने हर एक जन्म में माने स्यूको पाया है कभी सती कभी पारवती का रूप बनाया है आदी सक्ती है माता ये जग को तारने वाली यही सारदा यही है लक्षमी और यही है काली नो रातों में नो दुरगा की पूजा की जाती है दूजे रूप में माता प्रम्ह चारण कहलाती है बाए अंग बिराजे सुके करती सेर सवारी भगतों को माहर एक रूप में लगती है प्यारी धन्य भाग भगतों के दर्शन से हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नो राते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए मान ब्रम्ह चारणी रूप की जो भी करते हैं भक्ती कठिन परिष्थितियों से निपटने की मिलती शक्ती हे माता रानी देना पस इतना असिरवार भूलू ना कभी नाम तुम्हारा मुझे रहे सदयार हंस राजरिल हन माता तेरी शरन में है आया अपनी क्रिपात रिष्थी की बस रखना तुम छाया डी अस पाले ने महिमा ब्रम्ह चारणी की है गाई फोजी सुरेस की कलम से निकली है ये कविताई सुनकर महिमा भक्ति भाव में सब बह जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं तुझे नवराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार